सच्छे अकाल जी, मैं गगंदीप कॉर्प, साइंस मेंस्टर्स, गर्मेंट, सिनियर्स, कैंदी, स्मार्ट स्कूल, सैंसरा, देस्टिक, अम्रेसर. वेलकम तु दिस मेजूल. इस मेजूल दे वेच असी गालबात करांगे, Understanding the Gender and its Dimensions in School Processes. जेंडर दे बारे, जिवें के तुसी पढ़िया, जेंडर नू असी किस तरा स्कूल प्रोसेस दे विच हैंडल करना आया, किस तरा असी अपने विद्यार्थियां दे मना दे विच इस आस्पेक्ट नू देवल्प करना आया, that we are equal, male ते female एक सिक्के दे दो पहलू ने, but we should not look male and female gender as a two opposite sides, but we should look at it as a spectrum, सानू एक स्पेक्टरम दी तरा इसनू देखना चाहिदा है, ते समाज दी नी साढ़ी स्कूल दे विच ही रखी जान दी है, जो कुझ असी विद्यार्थिया नू अपने स्कूल दे अंदर सिखोंदे हा, उसे तरीके दे सानू attitudes, behavior, समाज दे विच नजर ओन देने, so it's very important कि असी अपने स्कूल दे अंदर विद्यार्थिया दे विच जेंडर एक्वैलिटी नू लेके उना दे अंदर चंगियां कदरा कीमता पैदा करिये, ताकि उस समाज दे विच जाके एक चंगे सेटिजन बान सकन, so in this module we will discuss about that what is the role of a teacher in school to handle gender equality and what is the role of principal, कि अपने स्कूल दे विच जेंडर एक्वैलिटी नू handle करना है, किस तरह असी विद्यार्थियां दे मना दे विच एक चंगा कदरा कीमता जड़ियां ने उना दे मना दे विच ड्वैल्प करनी ने एक चंगा इंसान उना नू असी बनोना है, ताकि वो जेंडर दे जड़े रोल्स ने, सुसाइटिक दे वेच उना नू दित्ते गए ने उना नू चंगी तरह हैंडल कर सकन, आउ असी चंगा समाझ बनाए, आउ असी चंगा समाझ बनाए, जेंडर एक्वैलिटी नू स्कूल ना विच अपनाए, जेंडर एक्वैलिटी नू स्कूल ना विच अपनाए, सो लेट्स स्टार्ट देस टॉपिक, आवा हैपी लर्निंग! आपिक लोगए, आपिक लुपिक, आपक सम्चनाँ जेंडर एक्वैलिटी नू स्कूल ना विच अपनाए, आपक संगा सम्चनाँ अते स्कूल नी परिक्रियावाँ विच आप। इस देमब। In this module, we will discuss about hidden curriculum लुक्या हुया पाठक्रम, role of teacher in managing gender differences, लिंग नियां पिन तावा दे परबंधन विच अदे आपका दी कीपो मिका है, इस बारे गलबात करांगे, role of principle in managing gender differences, लिंग नियां पिन तावा दे परबंधन विच प्रिंसिपल दी कीपो मिका है, इस दे असी रूबरू होँआंगे. So what is hidden curriculum? लुक्या हुया पाठक्रम की है? पाठक्रम विच स्कूल विच रस्मी तौरते सिखाई जान दी, सारी लोडीन दी अते सही जानकारी शामल हुन दी है. हाला कि कुछ पहलू हन जो एक स्कूल पर नाली विच गैर रस्मी सिखाया जान दा है, अती इसनों ही लुक्या हुया पाठक्रम कीहा जान दा है. Hidden curriculum इस विच ओ विवहार द्रिष्टी कोण अते रवये शामल हुन दे हन, जो स्कूल दी प्रिक्रियामा विच अंजाने विच ही विद्यार्थी ग्रेहन कर दे हन, अती जो स्कूल विच निर्धारित पाठक्रम दा पावे हिस्सा नई हुन दे जा होवे सक दे हन. So hidden curriculum ओ चीजां, ओ विवहार, ओ द्रिष्टी कोण ने, जो असी जाने अंजाने दे विच विद्यार्थियानों सिखा देंदे हां, पामे के ओ साड़े पाठक्रम दे विच असी रोजाना उनानों असी निर्धारित पाठक्रम दा हिस्सा नहीं मान दे, पर फिर भी असी विद्यार्थियानों बहुत सारियां इद्दा दियां चीजां उना दे द्रिष्टी कोण रवयेनों बदलन वालियां सिखांदे हां, उसे नो ही असी hidden curriculum केंदे हां. लिंग लाजमी तौरते इस लुक्वे पाठक्रम दा इकतत बन जान्दा है, जी में के संगठित क्लासरूम जिस विच लिंग दे अदारते वक्रे थां शामल हुन दे हां, असी मुंडे ते कुडियानों अलाग लाग जगाते बठों दे हां, मुंडे अते कुडियान ले असी वक्वक काम करन दी जिम्मेवारी सौप दे हां, रुजान्ना स्कूल दी गतिविदियां दे विच वी असी जेंडर नो माइंड विच रख दे हां, इनाम अते सजा दे सिस्टम भी असी लिंग देया दार्ते देंदे हां मुंडिया लें असी कोई होर सजा देंदे हां अते कुडियानों असी वक्री तरह दी सजा देंदे हां इसे तरीके नल इनाम देन विच भी असी वक्रेमा करते हां वक वक रण नीती द्वारा लड़के अते लड़कियां दा अनुशाशन कायम करना सो असी लड़के अते लड़कियां दा अनुशाशन दे लेई वी असी वक वक रण नीती अपनों दे हाँ अधे आपक दे लेबलिंग पैटरन, अधे आपक भी कई तरह दे लेबलिंग पैटरन बॉइज एंड गर्ल्स देले वर्त देने, अधे आपका दा बच्चेया नाल ते बच्चेया दा आपसी ताल मेल, सो ए सारिया चीजा विद्यार्थिया नू उना दा नजरिया बदलन दे विच सहाइक होंदिया हन, पामे असी ए रस्मी तौरते नहीं सखांदे, पर गयर रस्मी तौरते ए लुकवे पाठकरम दा हिसा बढ़ जन दे हन, जो के विद्यार्थी ग्रहन कर दे हन, Rule of teacher in managing gender differences, अध्यापका दा की रूल होना चाहिदा है, लिंग दिया पिंतावा दे परबंदन विच अध्यापका दी की पूमिका होनी चाहिदी है, सवाल इह है, अध्यापक इहो जिया वातावरन पैदा करन, जिते लड़कियां समेच सारे विद्यार्थी अपने तजर्बे सांजे कर सकन, इस तरह दा वातावरन इन्वार्मेंट सानू प्रोवाइड करना पैगा, जिते गर्ल्स बिना किसे हैजिटेशन तो, अपने अध्यापक दे नाल, अपनियां गल्ला सांजियां कर सकते होन, सिख्यार्थियां नू प्रेरिद करनली, सानू रोल मॉडलां दी उधारन देनी पवे की, सो विद्यार्थियां नू बहुत सारी एंग्जाम्पल्स डेली लाइफ दे विच्चों अध्यापक दवे, ताके विच सिख्यार्थी जडेने उननू अपनी निजी जिन्दगी विच अपना सकन, अध्यापक स्कूल दियां सारी गतिविदियां विच लिंग द पात अते रुजाना बारे स्वाल कर सकदे हान, विचार्व टंडरे कीते जा सकदे हान, अते डिसकेशन या बहस दे अतारते टुकवे हल चडेने उसी कड सकदे हान जी स्कूल द्वारा छुपे पाठकरम, यानि के हिडन करिकुलम नो त्यान विच नई रख्या गया, ता दोवे लड़के अते लड़कियां, उनना नो सौपियां गईयां लिंग पूमिकामा, अते जिमेवारियां नो अंदरूनी रूप विच जारी रखन गे, अते जो सम समाज विच लिंग पक पात नो काइम रखदा है, सो हिडन करिकुलम जो के स्कूल दे विच विद्यार्थियां नो जेंडर डिफ्रेंसिस दे अनुसार बहुत सारियां चीजां जडियां ने असी गयर रस्मी तौरते सिखा दिन दे हां, जो के विद्यार्थियां अपने न टिफ्रेंसिस नो कटा के, असानू स्कूल दे विच एक्वायलिटी नो मेंटेन करना चाहिदा है। प्रिंसिपल स्कूल दे वातावरन नो किमे यकीनी बनांदि कि लिंग स्वेधन शील हो सके सो किस तरह ओ अपने स्कूल दे विच ए हो जा वातावरन बना सक दे हान प्रिंसिपल नो स्कूल दे कारजां विच लिंग समानता नो चाहिद करना चाहिदा है प्रिंसिपल ले ये लाजमी होना चाहिदा है कि यो लिंग नाल जुडे मुद्यां ते सहयोगी स्टाफ समेथ सारे स्टाफ मेंबरा प्रती 20 वेधन शील हुवे प्रिंसिपल दा रोल बहुत एम है क्योंकि प्रिंसिपल ने स्कूल दा पूरा वातावरन जड़ाया उसनों सुखामा बनाणा हुन्दा है सो उस दी अपनी पाशा भी समेथन शील होने चाहिदी है स्कूल कॉंपलेक्स अंदर लिंग समेथन शील सहूलता भी होनिया चाहिदी है जी में क्या कारजखारी पकानी वाश्रूम्स जड़ेने ओ प्रपर होने चाहिदी है लोड़िन दे अराम कर बोईज गर्ल्स जड़ेले रेस्ट रूम्स होने चाहिदी है पाणी दे उपलबता जड़ी है ओ प्रपर होने चाहिदी है स्वच्चता सुहूलता ते सेनिटरी पैड्स जड़ेने ओ भी मोहिया करवाने चाहिदेने सो यह असानों दिखना पवेगा कि असी बोईज एंड गर्ल्स उनना दियां की जड़ियाने रिक्वाइर्मेंट्स ने अति किस्तरा असी उननु स्कूल दे विच पूरा करना है आते किस्तरा असी school देवीच निर्धारित करना है कि विद्यार्थीयां दे मना देवीच ऍहें जेंडर डिफरेंशिज ना आर्ण उना दे उपर कोई labeling ना किती छावे उनानो हैं उनानो असी इकल देख के चलिए ताकि असी स्कूल दे विच्वी उना देनाल इको जिकर वया स्वेधन शील पावना रखिये कते कोई डिफ्रेंसिस ना रेट करिये ताकि सड़ा समाज वी जिडाया उदे विच्वी जेंडर इक्वैलिटी आ सके उना नो असी क्लास्रूम दी सिखलाई प्रक्रियानो वदेरे स्वेधन शील बनाले अदे आपका दा समर्थन करन दी पूरी कोशिश करनी चाहे दिये स्वेधन शील पाशादी वर्तों करो दोस्तों असी एवी जान दे हां कि हिंसा स्कूल विच अते बाहर वी कई तरह दे रूपा विच परगट हुन दी है सो हिंसा किसे नल भी हो सकदी है चाहे वो कुडिया होन चाहे वो मुंडे सो प्रिंसिपला लई ए लाजमी है कि हो किसे भी किसम दी हिंसा प्रती जीरो सेहन शेलता जीरो टॉलरेंस दी नीती विक्सित करन सो ए साड़ा सब दा एहम रोल है being a teacher, being a principal, being a head of the institution कि असी अपने स्कूलां दा सुखावा महौल सिर जीए असी कुडियां ते मुंडियां नूँ एको जईयां opportunities प्रोवाइड करिये उननों सुखावा महौल देए जीते की असी कुडियां ते मुंडियां दे मना देविच वक्रेवें दी पावना ना पैदा करके बल्कि उननों एको जिका ट्रीट करिये ता की साड़े समाज दे विच्वी ए जडेव लोगां दे मना देविच जेंडर डिफरेंसेज ने अति उन्हा ने अलाग अलाग रोल निर्दारित की तेने उन्हा देविच भी सुधार आ सके Thanks, have a happy learning